नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में Rajya Sabha की छह सीटों के लिए नामांकन शुरू। इंटर परीक्षा के छठे दिन नकल करते कई परीक्षार्थी निष्कासित। नियोजित शिक्षकों के पच्चीस हजार से अधिक पदों पर होगी बहाली। पुलिस ने तेंदुए की खाल के साथ दो तस्कर को किया गिरफ्तार। जसप्रीत बुमराह ने नंबर वन गेंदबाज बनने के बाद अपना दुख किया शेयर। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में Rajya Sabha की छह सीटों के लिए नामांकन शुरू। Bihar में Rajya Sabha की छह सीटों के लिए आज से नामांकन शुरू हो गया है। वहीं देश के पंद्रह राज्यों की बावन Rajya Sabha सीटों के लिए आज से नॉमिनेशन शुरू है। पंद्रह फरवरी तक नॉमिनेशन किया जा सकता है और इसके बाद सोलह फरवरी को नामांकन पत्र की जांच होगी। सत्ताईस फरवरी को Rajya Sabha के लिए वोटिंग है। सुबह नौ बजे से शाम के चार बजे तक वोटिंग का समय निर्धारित है और इसके बाद सत्ताईस फरवरी को काउंटिंग होगी। दरअसल राज्य में छह मौजूदा सांसदों का कार्यकाल खत्म हो रहा है। इसमें आरजेडी से मनोज झा और अशफाक करीम, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह, जदयू के वशिष्ठ नारायण सिंह और अनिल हेगड़े और बीजेपी नेता सुशील मोदी शामिल है। इंटर परीक्षा के छठे दिन नकल करते कई परीक्षार्थी निष्कासित। इंटर परीक्षा का सातवां दिन है। इसमें अनिवार्य विषय मनोविज्ञान और इंटरप्रेन्योरशिप की परीक्षा निर्धारित है। वहीं परीक्षा के छठे दिन दस जिलों से चौदह परीक्षार्थी निष्कासित किए गए हैं और इसके साथ ही तीन जिलों में पांच फर्जी अभ्यर्थी पकड़े गए। आपको बता दें कि पटना जिले में पहली पाली में अंठानवे दशमलव आठ शून्य प्रतिशत छात्र और छात्राएं उपस्थित रहे और जबकि दूसरी पाली में अंठानवे दशमलव तीन चार प्रतिशत परीक्षार्थी की उपस्थिति दर्ज की गई। प्रथम पाली में हिंदी और दूसरी पाली में इतिहास, कृषि और इलेक्टिव विषय ट्रेड का एग्जाम हुआ। आपको बता दें कि कड़ी निगरानी में इंटर की परीक्षा हो रही है। सभी केंद्रों पर शांतिपूर्ण माहौल में परीक्षा ली जा रही है। परीक्षार्थी निर्धारित समय से पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंच रहे हैं। Bihar में भेड़, बकरी और समुद्री जानवर के वसा से होगा तेल का निर्माण। Bihar में अब चावल की भूसी, सोयाबीन, कुसुम, सूरजमुखी, सरसों, मूंगफली से वनस्पति तेल बनाने की इकाई का शुभारंभ होगा और उसके अलावा भेड़, बकरी, समुद्री जीव व जानवरों से निकाले गए वसा से तेल का निर्माण किया जाएगा और इसके लिए यूनिट लगाई जाएगी। इसके अलावा प्याज का पाउडर बनेगा और लीची की जैम जेली बनाई जाएगी। दरअसल Bihar सरकार कृषि, पशुपालन, खाद्य भंडारण में निवेश का खाका तैयार कर रही है और इसके बाद सरकार निवेशकों को निवेश करने का प्रस्ताव देगी। सरकार इन्हें सब्सिडी भी देगी और इसके तहत बिस्किट, कुकीज, आधुनिक बेकरी की शुरुआत होगी। आइसक्रीम और चॉकलेट आदि की फैक्ट्री लगाई जाएगी। मांस और मछली को ताजा करने के लिए भी काम किया जाएगा। फलों को पकाने के कक्ष को भी बनाया जाएगा।
नियोजित शिक्षकों के पच्चीस हजार से अधिक पदों पर होगी बहाली। Bihar में नियोजित शिक्षकों के पच्चीस हजार तीन सौ नब्बे पदों पर बहाली ली जाएगी। फिलहाल पच्चीस हजार से अधिक नियोजित शिक्षकों ने बीपीएससी की परीक्षा पास करके नई जगह पर अपना योगदान दिया है और इस कारण ये पद खाली हो चुके हैं। वहीं इनमें से दस हजार शिक्षक ऐसे भी हैं जिन्होंने बीपीएससी की परीक्षा पास करके नई जगह को ज्वाइन नहीं किया। कक्षा एक से पांच तक के स्कूलों में सबसे अधिक नियोजित शिक्षकों ने बीपीएससी की परीक्षा को पास करके योगदान दिया। इनकी संख्या ग्यारह हजार है। आपको बता दें कि पच्चीस हजार से अधिक पदों को अब स्थायी पदों में बदला जाएगा और सीधी भर्ती होगी। इसके लिए पदवर्ग समिति और वित्त विभाग से अनुमति ली जा रही है और इसके बाद कैबिनेट में इस पर मुहर लगेगी तो नियुक्ति का रास्ता साफ हो जाएगा। Patna highcourt में सरकार को प्रोन्नति में आरक्षण को लेकर दिया निर्देश। Patna highcourt ने राज्य सरकार को प्रोन्नति में आरक्षण अधिसूचना को लेकर आदेश दिया है। दरअसल सरकार ने कोर्ट को बताया था कि प्रोन्नति में आरक्षण देने संबंधित अधिसूचना बीते 16 जनवरी को जारी हुई। इसको लेकर कोर्ट ने कहा है कि छह महीने के अंदर इसे राज्य के सभी विभागों में लागू की जाए। वहीं अगर सभी विभागों में इसे छह महीने के अंदर लागू नहीं किया जाता है तो याचिकाकर्ता इस मामले में फिर से कोर्ट में उठा सकता है। मालूम हो कि इस मामले में न्यायमूर्ति रमेश चंद्र मालवीय की खंडपीठ ने दायर अवमानना याचिका को निष्पादित किया और ये याचिका सतीश कुमार शर्मा की ओर से दायर किया गया है। Bihar में महिला शिक्षकों ने शिक्षा मंत्री के आवास का किया घेराव। Bihar में महिला शिक्षकों ने शिक्षा मंत्री विजय चौधरी के आवास का घेराव किया। सैकड़ों की संख्या में महिला शिक्षिकाएं शिक्षा मंत्री के आवास पर इकट्ठा हुई। इन्होंने शिक्षकों के लिए आई ट्रांसफर पॉलिसी का विरोध किया। इनकी मांग है कि सक्षमता परीक्षा के शर्तों, ट्रांसफर के तीन विकल्प आदि को वापस लिया जाए। वहीं ऐसा नहीं करने पर इन्होंने भूख हड़ताल की चेतावनी दी। महिला शिक्षिकाओं ने प्रदर्शन करने के साथ ही मंत्री के नाम का ज्ञापन सौंपा। ये नियोजित शिक्षकों को लेकर आई नई नीति का विरोध कर रही है। इनका कहना है कि सक्षमता परीक्षा ऑनलाइन नहीं होनी चाहिए और सरकार को शिक्षकों के तबादले को लेकर विचार करना चाहिए और ये फैसला वापस लेना चाहिए। मुंगेर गंगा रेल पुल दोहरीकरण का काम जल्द होगा शुरू। जमालपुर मुंगेर गंगापुर रेल दोहरीकरण का काम जल्द शुरू होगा। इसके लिए संसद के अंतरिम बजट में 50 करोड़ की राशि आवंटित हुई है और इसके बाद जमालपुर से खगड़िया तक 14 किलोमीटर रेल मार्ग को सिंगल ट्रैक से मुक्ति मिलेगी। इसके अलावा यहां ट्रेनों की संख्या में बढ़ोतरी की उम्मीद है। इस रेलवे लाइन के निर्माण में 1600 करोड़ रुपए खर्च होंगे। वहीं यहां सिग्नल ट्रैक के कारण कई तरह की परेशानी सामने आ रही थी। आपको बता दें कि मुंगेर में गंगा पर रेल सड़क पुल के निर्माण में 14 साल का समय लगा था। वहीं अब दोहरीकरण के काम के बाद यहां से कई ट्रेनें गुजरेगी।
Patna-Ahmedabad Express सहित कई ट्रेनों का बदला मार्ग। रेलवे ने एनआई कार्य की वजह से कई ट्रेनों के मार्ग में बदलाव किया। तेरह फरवरी तक के लिए ट्रेनों के रूट में बदलाव हुआ है। इसमें पटना, गया से अहमदाबाद, मुंबई, दिल्ली एक्सप्रेस समेत अन्य शहरों के लिए चलने वाली ट्रेनें शामिल है। पाटलिपुत्र लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस, आनंद विहार गंगा एक्सप्रेस का रूट बदला है। आपको बता दें कि डीडीयू प्रयागराज रेलखंड पर स्थित जीवनाथपुर स्टेशन के यार्ड में रिमॉडलिंग के लिए नन इंटरलॉकिंग काम की वजह से ट्रेनों के मार्ग में बदलाव हुआ है। लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस 90 मिनट के लिए पुनर्निर्धारित करके चलेगी। DDU Subedarganj DDU MEMU passenger special का परिचालन 12 फरवरी तक के लिए कैंसिल हुआ है। नई दिल्ली गुवाहाटी एक्सप्रेस, गुवाहाटी बाईमेर एक्सप्रेस प्रयागराज वाराणसी डीडीयू के रास्ते चलेगी। पुलिस ने तेंदुए की खाल के साथ दो तस्कर को किया गिरफ्तार। पूर्वी चंपारण जिले के भारत नेपाल सीमा पर स्थित रक्सौल थाना क्षेत्र में पुलिस ने कार्रवाई की है। यहां तस्कर गिरोह के दो सदस्यों की गिरफ्तारी की गई है और इसके साथ ही पुलिस ने तेंदुए की खाल को बरामद किया। बताया जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसकी कीमत 50 लाख रुपए है। स्थानीय वन विभाग की टीम और रक्सौल पुलिस ने मिलकर ये कार्रवाई की और फिलहाल पुलिस गिरफ्तार तस्करों से पूछताछ में जुटी है। पुलिस ने एसपी कांतेश कुमार मिश्रा के नेतृत्व में गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई की। वहीं गिरफ्तार तस्करों में एक नाबालिग है। बताया जाता है कि नेपाल से तेंदुए की खाल को लाकर ये यहाँ बेचने वाले थे। बरामद तेंदुए की खाल पर गोली के निशान भी पाए गए हैं। इस कारण इसके शिकार की आशंका जताई जा रही है। Mazaffarpur में भारी मात्रा में शराब बरामद। Mazaffarpur उत्पाद विभाग की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई की। यहां कांटी थाना क्षेत्र के कलवारी से पांच पिकअप और एक ट्रक से आठ सौ छप्पन कार्टून शराब बरामद किया गया। वहीं शराब तस्कर और चालक मौके से फरार हो गए। इस कारण किसी की भी गिरफ्तारी नहीं हुई। बताया जाता है कि शराब की खेप पंजाब से मंगवाई गई थी। मद्य निषेध सहायक अधीक्षक ने जानकारी दी है कि गुप्त सूचना के आधार पर शराब को पकड़ा गया। वहीं शराब तस्कर फरार हो गए हैं। पुलिस मामले की जांच कर रही है और इसके साथ ही शराब तस्कर की खोज जारी है। जल्द ही इन्हें गिरफ्तार करने की बात कही जा रही है। डॉक्टर से रंगदारी मांगने के आरोप में दो गिरफ्तार। पटना के डॉक्टर से रंगदारी मांगने के आरोप में दो लोगों की गिरफ्तारी हुई है। पुलिस ने रंगदारी और धमकी देने वाले दो लोगों को कंकड़बाग इलाके से गिरफ्तार किया। सिटी एसपी पूर्वी भरत सोनी की ओर से इसकी पुष्टि की गई। बताया जाता है कि गिरफ्तार अपराधियों का आपराधिक इतिहास रहा है। पुलिस ने इनके पास से दो मोबाइल और एक पिस्टल बरामद किया। रंगदारी मांगने वाले एक आरोपी का नाम रोशन कुमार है। जानकारी के अनुसार इसके पिता का नाम बिंदु सिंह था और ये नब्बे के दशक में एक कुख्यात अपराधी था। फिलहाल इसके पिता की मौत हो चुकी है। वहीं पीड़ित डॉक्टर ने थाने में मामला दर्ज कराया था। साथ ही पुलिस को बताया था कि उससे अपराधी ने पैसों की मांग की है और नहीं देने पर जंगल राज की याद दिलाने की भी बात कही है। और अब पुलिस इस मामले को लेकर दो आरोपी को गिरफ्तार किया है और कार्रवाई की है।
लैंड फॉर जॉब केस में Rabri Devi और मीसा भारती की होगी पेशी। लैंड फॉर जॉब केस में 9 फरवरी को Rabri Devi और मीसा भारती की पेशी होगी। इसके लिए दोनों पटना से दिल्ली रवाना हो चुके हैं और फिलहाल दोनों दिल्ली में हैं। वहीं हेमा यादव सहित अन्य के बारे में बताया जाता है कि वो सीधे दिल्ली में ईडी दफ्तर पेश होंगे। मालूम हो कि रेलवे में तत्कालीन रेल मंत्री रहे लालू यादव के कार्यकाल में हुए कथित जमीन के बदले नौकरी घोटाले मामले में ईडी की जांच जारी है। इस मामले में 9 फरवरी को Rabri Devi, Misa Bharti, हेमा यादव, हृदयानंद चौधरी, अमित कात्याल आदि को पूछताछ के लिए बुलाया गया है। वहीं इससे पहले उनतीस जनवरी को पटना में लालू यादव से करीब 10 घंटे तक पूछताछ हुई थी। लालू यादव के बाद ईडी ने पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव से करीब आठ घंटे तक पूछताछ की थी। आरजेडी ने फ्लोर टेस्ट से पहले किया बड़ा दावा। Bihar में 12 फरवरी को होने वाले फ्लोर टेस्ट से पहले आरजेडी के विधायक भाई वीरेंद्र ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि 12 फरवरी को जो होगा उसे पूरा Bihar देखेगा। आरजेडी विधायक ने आगे कहा है कि राज को राज ही रहने दीजिए, अभी इस राज से पर्दा मत हटाइए। आपको बता दें कि राजद की ओर से लगातार दावा किया जा रहा है कि Bihar में बड़ा खेला होगा। भाई वीरेंद्र ने यह भी कहा है कि आरजेडी के विधायक मजबूत है और हम दूसरे को तोड़ सकते हैं। नीतीश कुमार से जनता नाराज चल रही है और सभी चाहते हैं कि तेजस्वी यादव Bihar के मुख्यमंत्री बने। सीएम नीतीश कुमार ने लालकृष्ण आडवाणी से की मुलाकात। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिल्ली में बीजेपी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी से मुलाकात की है। आपको बता दें कि सीएम नीतीश कुमार दो दिवसीय दौरे पर दिल्ली गए हैं और इससे पहले बुधवार को नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की थी। उनके अलावा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी सीएम की मुलाकात हुई है। फिलहाल मुख्यमंत्री ने लालकृष्ण आडवाणी से उनके सरकारी आवास पर मुलाकात की और भारत रत्न सम्मान मिलने पर उन्हें बधाई दी है। जसप्रीत बुमराह ने नंबर वन गेंदबाज बनने के बाद अपना दुख किया शेयर। जसप्रीत बुमराह ने आईसीसी की टेस्ट रैंकिंग में नंबर वन गेंदबाज बनने के बाद अपना दुख शेयर किया है। दरअसल उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम पर एक भावुक पोस्ट शेयर किया है और इसमें लिखा है कि समर्थन बनाम बधाई। गेंदबाज की स्टोरी में समर्थन वाले फोटो में एक व्यक्ति अकेला बैठा हुआ है, जबकि बधाई वाले फोटो में पूरा स्टेडियम लोगों से खचाखच भरा है। फिलहाल हर कोई बुमराह की तारीफ कर रहा है, लेकिन उनके पोस्ट को देखकर हर कोई हैरान है। गेंदबाज के पोस्ट के अनुसार जब किसी को समर्थन की जरूरत होती है तो कोई साथ नहीं देता, लेकिन कुछ करने के बाद लोगों की भीड़ जमा हो जाती है। मालूम हो कि इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैच में बुमराह ने नौ विकेट अपने नाम किए। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना कमेंट हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विनोद महात्मा, मोहम्मद शकीर हुसैन, रवि कुमार, राजकिशोर महतो, सदुल्ला पालवी, रामशंकर झा, परमात्मा सिंह, संघर्ष कुमार, नौशाद रजा, नवल किशोर झा, लल्टू कुमार, रवि कुमार राम, छोटू राजा, रजन कुमार, जनशेर आलम, अर्जुन राम, वंदना रानी। इनके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, आपके अनुसार 12 फरवरी को होने वाले फ्लोर टेस्ट में एनडीए अपना बहुमत साबित कर पाएगी या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।